आज की रेसिपी शेयर करेंगे आप लोगों के साथ में श्रीखंड की। हम बनाएंगे श्रीखंड और हमने लिया है चक्का, जिसको हैंकड़ भी बोलते हैं। दही को हमने कपड़े में बांध दिया था और इसको पूरा पानी निकल गया, ठीक ठीक बचा है, तो इसको चक्का भी बोलते हैं और हैंकड़ भी बोलते हैं। तो ये देखिए हमने लिया है 500 ग्राम और जितना हैंकड़ लिया उतने ही हमने शक्कर ली है और उसको हमने पीस ली है। या आप इसमें आइसिंग शुगर भी डाल सकते हैं। और हमने बॉल में डाला, इसमें हम शक्कर डालेंगे। जितनी शक्कर दही लिया उतनी शक्कर ली हमने 500 ग्राम। इसको बराबर का जाता है। अगर आपका दही खट्टा है थोड़ा सा इसमें आप और बढ़ा सकते हैं, लेकिन लास्ट में आप लोगों को दिखाएंगे कि दही खट्टा है तो आप इसके लिए और क्या कर सकते हैं शक्कर डालने के अलावा। ये देखिए इसको इस तरीके से मिक्स कर लेंगे। आप चाहो तो विस्कर से हो, चाहो तो कपड़े से भी कर सकते हो इसके लिए। इस तरीके से कपड़े से भी फेंट सकते हो, कपड़े में रख के फेंटना होता है। और हाँ, बिस्कर से भी फेंट सकते हो। ये देखिए इस तरीके से अच्छे से मिक्स कर लेंगे हम। शक्कर मिक्स हो जानी चाहिए श्रीखंड में। और आपका क्रीमी और बढ़िया मार्केट जैसा कैसे बनेगा वो आप लोगों को दिखाएंगे आगे हम। ये शक्कर मिक्स हो गई, ये देखिए श्रीखंड काफ़ी टेस्टी लगता खाने में। ये देखिए इसको मिक्स कर लेंगे अच्छे से। क्रीम, इससे क्या होगा, फ्रेश क्रीम है, 100 ग्राम फ्रेश क्रीम ली है। इससे खट्टापन, जितना खट्टा ज़्यादा होगा तो खट्टापन दब जाएगा और हमारा श्रीखंड जो है वो क्रीमी बन जाएगा। और ये दूध पाउडर, दूध मिल्क मसाला जो होता है वो डालेंगे, दो टी स्पून मिल्क मसाला। ये देखिए दो टीस्पून मिल्क मसाला डाला। इसमें हमारे लिए कलर डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, मिल्क मसाला में डाल दिया। और थोड़ी सी केसर डाल, केसर भी डाल सकते हैं अगर ये नहीं डालना है। और हाफ टी स्पून इसमें इलायची पाउडर, और आप थोड़ी सी केसर डालेंगे हम बाद में। और आप लोग जो मिल्क मसाला नहीं डालना है तो केसर डाल सकते हो, और ये कुछ नहीं डालना है तो कलर डाल सकते हो और इलायची पाउडर। ये देखिए अच्छे से फेंट लेंगे। ये हमारा मार्केट जैसा बनेगा, एकदम क्रीमी और खाने में मस्त लगेगा, टेस्टी टेस्टी। तो इस तरीके से आप लोग श्रीखंड बना सकते हैं। और आप लोग सबसे बढ़िया दिखाऊंगा इसकी गार्निशिंग कैसे करना है वो दिखाएंगे, इसको सजाना किस तरीके से है। और ये देखिए ये रेडी आ इस तरीके से हो जाना चाहिए। देखिए कितना बढ़िया हो गया हमारा श्रीखंड। तो इस तरीके से आप लोग श्रीखंड बना सकते हैं। और चाहो तो इसमें थोड़े बहुत ड्राई फ्रूट भी डाल सकते हैं आप लोग।
और ये केसर डाली हमने, ये देखिए केसर गला के रखी थी, केसर डाल दी, इसको मिक्स कर लेंगे अच्छे से। ये देखिए तो टेस्ट बहुत अच्छा आता केसर डालने से श्रीखंड में। आप चाहो तो इसमें मैंगो का फ्लेवर भी दे सकते हो, मैंगो का सीज़न चला तो मैंगो भी डाल सकते हो, तो मैंगो श्रीखंड बना सकते हैं। ये देखिए केसरिया बना सकते हैं, लेकिन केसर ज़रूर डालना, आप मैंगो डालो तब भी केसर डालना तो टेस्ट बहुत अच्छा आएगा श्रीखंड में। और थोड़ा सा गुलाब जल हमने नहीं डाला है, आप लोग इसमें थोड़ा सा गुलाब जल भी डाल सकते हैं तो टेस्ट बहुत अच्छा आता है। ये देखिए गुलाब जल ज़रूर डालना, हमें पसंद नहीं इसलिए मैंने नहीं डाला है। ये देखिए ये हमारा श्रीखंड रेडी, ऊपर से हमने थोड़ा सा पिस्ता डाल दिया। और आप लोग अब दिखाएंगे हम इसका गार्निशिंग करके दिखाएंगे, इसको बढ़िया सा सजाएंगे तो इतना सुंदर लगेगा। और ये देखिए कितना बढ़िया श्रीखंड बना है। तो इस तरीके से आप लोग श्रीखंड बना सकते हैं। ये देखिए अब इसको हम करते हैं गार्निशिंग। ये थोड़ा सा हमने कतरन, पिस्ता और बादाम डाला और इसके ऊपर काजू लगाएंगे, थोड़ा सा केसर डालेंगे। ये देखिए केसर डाला, काजू लगाएंगे। तो हमारी रेसिपी अच्छी लगी है तो लाइक ज़रूर करना है। हमने काजू लगाया, इस तरीके से काजू लगा लेंगे। और ये देखिए गुलाब की पंखुड़ियाँ, तो इस तरीके से गुलाब लगा लेंगे। तो ये देखिए कितना सुंदर लगने लग गया। अभी आप लोगों को दिखाते हैं, चार चांद लग जाएंगे इसमें। तो हमारी रेसिपी अगर ये देखिए कितना सुंदर लगने लग गया हमारा श्रीखंड। तो इस तरीके से आप लोग बना सकते हैं और इस तरीके से गार्निशिंग कर सकते हैं। तो हमारी रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक कर देना, कमेंट करना, शेयर करना। और आप लोगों ने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, बेल आइकन को भी दबा दीजिए। जब भी हम वीडियो डालेंगे तो आपको अपडेट मिल जाएगा। और आपको लिंक दे दूंगा सेव भाजी की पांच प्रकार की ग्रेवी और पंजाबी ग्रेवी को। और इसमें हमने डाले है जो कि बेसन की बर्फ़ी बहुत गजब की, येलो ग्रेवी, चॉप मसाला और इसमें मखनी ग्रेवी पंजाबी ज़रूर देखना, बहुत गजब की है। तो आप लोगों को सबकी लिंक मिल जाएगी, जाके चेक कर लीजिएगा। तो इस तरीके से आप लोग श्रीखंड बनाइए और सर्व।